नमस्कार मित्रों, मैं arya narendra dewangan, आपका दोस्त, safety officer. मित्रों, क्या आप कार्यस्थल पर जाते हैं तो उसको देख कर क्या अभी आपको गुस्सा आता है या उदासी आ जाती है? क्या आपके कार्यस्थल में दुर्घटनाओं की संख्या शून्य नहीं हो पा रही है? या क्या आप चाहते हैं कि आपके कार्यस्थल पर यदि कोई व्यक्ति जाए तो उसका मन प्रसन्न हो जाए? अगर इसमें से किसी भी प्रश्न से अपने आप को आप जुड़ा हुआ महसूस करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, इसे अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको नीचे लिखे सब्सक्राइब पर टच करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमेशा ये वीडियो मिलते ही रहें। अब हम आते हैं मेन टॉपिक पर। मित्रों, आपने 5S के विषय में सुना ही होगा। 5S जो कि एक जापानी कंपनी टोयोटा से शुरू हुआ, जिसके माध्यम से पूरे विश्व में कार्यस्थल पर एक प्रकार से क्रांति आ गई। इस 5S को आप ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा कि हम इससे पूर्व से परिचित हैं। हमारे घरों में जो महिलाएं हमारी या पत्नी या माँ हैं, वो इसका प्रयोग पहले से ही करती हैं। अगर इस फार्मूले को हम अपने कार्यस्थल पर लगाते हैं, जो प्रश्न पहले बताए गए थे उसका सभी का जवाब उससे मिल जाएगा। मित्रों, सबसे पहला है सीरी या सॉर्टिंग द थिंग्स। जितने भी वस्तुएं आपके कार्यस्थल पे हैं उनको आप छांट करके अलग-अलग करिए उपयोगिता के आधार पर। जो इसका उपयोग तुरंत होने वाला है या कुछ दिनों में होने वाला है उसको आप छांट करके वहीं रखें, और जो ऐसे सामान है जो 4-6 महीने तक इस्तेमाल नहीं होने वाले हैं या कब इस्तेमाल होगा उसके बारे में कुछ पता नहीं, तो ऐसा को अलग कर दें, कार्यस्थल से दूर कर दें। जैसे कि हमारे घरों में महिलाएँ करती ही रहती है कि जो भी चीज़ें इस्तेमाल नहीं हो पा रही है उसको वो या तो कबाड़ी को दे देती है या फिर कहीं बोरे में भर करके अलग रख देती है। तो जो बिल्कुल अनुपयोगी चीज़ें आपको मिले उनको आप स्क्रैप यार्ड में भेज सकते हैं, और जो बाद में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें हैं उसको भी कहीं अलग जगह क्रम से जमा करके रख सकते हैं। दूसरा एस है मित्रों, set the things in order, यानी सभी उपयोगी वस्तु जो कार्यस्थल पर है उसको इस प्रकार से उपयोगिता के क्रम में जमाना कि जब भी हम वस्तु को चाहें तुरंत प्राप्त कर सकें, उसमें कोई ढूंढना ना पड़े, खोजना ना पड़े। जिस प्रकार से हम घर में देखते हैं महिलाएं किचन में जो ज़रूरी सामान है, चाहे वो थाली हो या कोई, अ, चम्मच हो, उसको एक बहुत ही सीधी पहुंच में रखती है। उस प्रकार से जो हमारे अति उपयोगी चीज़ें हैं उसको बिल्कुल सीधी पहुंच में अपने आसपास ही रखें और उसको क्रम से जमा करके रखें, एक जगह रखें एक जैसी वस्तुओं को। जैसे कि किचन में चम्मच एक साथ रखे होते हैं, प्लेट एक साथ रखी होती है, कप एक साथ रखे होते हैं। इस प्रकार से अपने जो उपयोगी चीज़ें हैं कार्यस्थल की उनको भी एक जगह एक क्रम से जमा करके ही रखना चाहिए। तीसरा ऐसा मित्रों सीसो, जिसका अर्थ है शीशे की तरह चमकदार और साफ सुथरा। जैसे घर में महिलाएं घर को इस प्रकार से स्वच्छ रखती है कि बिल्कुल चमकता हुआ स्वच्छ एक दर्पण की भांति वो चमकाना चाहती है, वैसे ही हमको कार्यस्थल को भी बिल्कुल कचड़ों से रहित, किसी प्रकार के दाग धब्बों से रहित और चमकदार हो जाए, इस प्रकार से हमें अपने कार्यस्थल की रख रखाव करनी है। घरों की तरह वहाँ पर भी झाड़ू, पोछा, जाले निकालना इत्यादि लगातार होते रहना चाहिए, ताकि कोई भी व्यक्ति अगर बाहर से आता है तो उसकी हालात वहाँ पर देख करके बिल्कुल चित्त उसके प्रसन्न हो जाए। मित्रों, अगर ये जानकारी आपके काम की है तो इसे लाइक करें और अपने फीलिंग्स कमेंट बॉक्स के द्वारा हमें भेजें। मित्रों, चौथा एस है सिकेत्सु या स्टैंडर्डाइजेशन। ऊपर की जो तीन पद यानी तीन एस जो बताए गए हैं उनके बारे में स्पष्ट एवं लिखित में गाइडलाइन तैयार किया जाएगा और उसको लागू किया जाएगा। उस गाइडलाइन में दिया होगा कि कब कब क्या क्या कार्य किया जाना है उपरोक्त तीनों के पालन के लिए, कौन करेगा, कब करेगा इत्यादि पूरी स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए और हर व्यक्ति के लिए कार्यों का निर्धारण हो, हर पद के व्यक्ति के लिए इसमें जिम्मेदारी का आवंटन हो और इस गाइडलाइन को एक सक्षम उच्च अधिकारी द्वारा अनुमोदित कराया जाए एवं जारी कराया जाए, तभी इसको लागू किया जा सकता है। ऊपर की जो तीन एस हैं उसकी जांच हेतु परिपालन हो रहा है या नहीं, इसकी जांच करने के लिए चेक लिस्ट भी तैयार किया जाना चाहिए। मित्रों, पांचवा एस है सेल्फ डिसिप्लिन या सित्सुके। ऊपर बताए कार्यों को लोग बिना किसी के द्वारा कहे गए स्वयं परिपालन करते जाए, ऐसी स्थिति लाना होता है सेल्फ डिसिप्लिन। एक बार इसके लिए सभी स्तरों पर प्रशिक्षण जरूर दिया जा सकता है ताकि सभी को इसके लाभ के बारे में और इसकी कार्य योजना के बारे में पता चल सके। कुछ लोगों का नियमित रूप से ऑडिट हेतु उत्तरदायित्व भी रहेगा और ऑडिट वाले लोग इस जांच करते रहेंगे कि किस स्तर पर क्या समस्या आ रही है और उसकी अनुशंसा होती रहेगी कि किस प्रकार से कहाँ पर सुधार किया जाए। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान सेल्फ डिसिप्लिन में होना चाहिए, तभी हम फाइव एस के जो उच्चतम लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। कार्यस्थल को दुर्घटना मुक्त करने के विषय में एक और एस आजकल जोड़ा जा रहा है जो है safety. जितने भी ये पांच स्टेप ऊपर बताए गए थे, पहले जो बताए गए हैं उसमें safety का हर स्टेप में पालन हो पहले तो। उसके बाद दूसरा है कि कार्यस्थल की जो सजावट है वो safety के इंस्ट्रक्शन से, एमएसडीएस से करना चाहिए और एसओपी, अगर कोई ऐसा मशीन को चालू बंद करना है या कोई प्रक्रिया किसी कोई ऑपरेशन किया जाना है तो फिर वहाँ पर एसओपी बगल में लगा होना चाहिए, सेफ ऑपरेटिंग प्रोसीजर या स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, ताकि कोई भी बिना कंफ्यूज हुए, बिना safety के स्टेप को भूले उसको चालू या बंद कर सके। वैसे ही अगर बहुत प्रकार के केमिकल वहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं या इस्तेमाल वहाँ कार्यस्थल के लोग करते हैं तो वहाँ एमएसडीएस मतलब दीवार में किसी पर्टिकुलर रसायन में क्या-क्या खतरा हो सकता है और उस खतरों से कैसे बचा जाए और अगर कुछ खतरा ने उसको दबोच दिया तो किस प्रकार से जान बचाई जा सकती है, उसके बारे में भी बेसिक इंस्ट्रक्शंस लिखे होने चाहिए। safety training, safety training भी उस कार्यस्थल पर नियमित रूप से होने चाहिए। जो भी पांच स्टेप बताए गए हैं फाइव एस के, उनका उस कार्यस्थल पर जितने भी एक्टिविटीज़ लोग करते हैं उससे संबंधित जो भी safety की रिक्वायरमेंट होगी, क्या क्या पीपीई से संबंधित हो सकता है या किसी प्रक्रिया से संबंधित हो सकता है या कोई विशेष सावधानियां से संबंधित हो सकता है, तो प्रत्येक उस एक्टिविटी के लिए क्या क्या सावधानी उन वर्कर्स को रखना है, या सुपरवाइज़र को क्या क्या ध्यान देना है, उस विषय में नियमित रूप से प्रशिक्षण अलग-अलग विषयों पर होते रहना चाहिए। और उस कार्यस्थल पर अच्छे सुस्पष्ट अक्षरों में सुरक्षा निर्देश, जो सामान्य सुरक्षा निर्देश सभी को पालन करना है, उसके विषय में जानकारी लिखी होनी चाहिए। अगर किसी कार्यस्थल पर ये 6S लागू है तो मान करके चलिए कि वो कार्यस्थल दुर्घटना मुक्त ही होगा। तो मित्रों, ये थे 6S जिनकी जानकारी से और कार्यस्थल पर लागू करने से हम अपने कार्यस्थल को पूर्णतः दुर्घटना मुक्त रख सकते हैं, सुसज्जित, सुंदर, सुव्यवस्थित रख सकते हैं। और जब भी हम उस कार्यस्थल पर जाएंगे तो हमारा चित्त भी प्रसन्न हो जाएगा। और अगर कोई बाहर का व्यक्ति भी आपके कार्यस्थल में अगर पहुंच जाता है तो वो भी खुश हो जाएगा, प्रसन्न हो जाएगा। और आपके अधीनस्थ जितने भी लोग कार्य करते हैं वे सारे के सारे सुरक्षित रूप से कार्य करेंगे। मित्रों, ये वीडियो आप अपने मित्रों को और शुभचिंतकों को ज़रूर भेजें ताकि उनका कार्यस्थल भी दुर्घटना मुक्त हो सके।